नमस्ते बच्चों, आप सभी का अब प्रथम सत्रीय अध्ययन अध्यापन का कार्य प्रारंभ होने वाला है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें आवश्यकता होती है पाठ्यक्रम की, सिलेबस की। बिना सिलेबस का हम कुछ अध्ययन अध्यापन नहीं कर सकते हैं। तो आज हम कक्षा सातवीं का संस्कृत का जो फ़र्स्ट टर्म का जो पाठ्यक्रम है उसके बारे में चर्चा करते हैं और किस चैप्टर से कौन-कौन सा, सॉरी, कितने मार्क्स का प्रश्न आने वाला है, इस बारे में भी चर्चा करेंगे। माने प्रश्न पत्र प्रारूप, प्रश्न पत्र में कितने मार्क्स का कौन-कौन सा चैप्टर आने वाला है, चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले आइए सिलेबस पर। आपके उसमें दो पुस्तकें हैं। पहली पुस्तक है शारदा संस्कृतम भाग सात और दूसरी है सृष्टि व्याकरण भाग दो। तो ये दो पुस्तकें हैं, व्याकरण की सृष्टि पुस्तक है और टेक्स्ट बुक शारदा संस्कृतम भाग सात है। तो आपके पाठ्यक्रम को मंथली वाइज, महीने वाइज बांट दिया गया है। तो दो सबसे पहले अप्रैल मास में पाठ्य पुस्तक जो शारदा संस्कृतम है उसमें दो पाठ हैं, सुभाषितामृतम और भक्तिर्फलते भावेन। इन दोनों पाठों का अभ्यास सहित आपने पढ़ना है। दूसरा व्याकरण से शब्द रूपानी, जो अकारांत पुल्लिंग देव शब्द है और इसके समान जितने भी रूप होंगे अकारांत शब्द, और अकारांत नपुंसकलिंग पत्र। यहाँ पर एक पत्र शब्द दिया गया है, परंतु इससे जो भी समान होंगे वो सारे के सारे भी आपने पढ़ना है। फिर सर्वनाम शब्द अस्मद है। धातु रूपानी लट लकार, माने केवल वर्तमान काल में, जो आपने पहले क्लासों में भी पढ़ा होगा। पठ, गम, लिख, अस, भू, पा, दृश, नम, घ्रा, स्था और क्री, इतने धातुओं के लट लकार में आपने धातु रूप पढ़ने हैं, याद करने हैं। और रचनात्मक कार्य में संवाद, जो सृष्टि पुस्तक है उसमें से छः और सातवां संवाद है, और बाकी हिंदी वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद। इतना अप्रैल का पाठ्यक्रम है। दूसरा मई मास का देखते हैं। फिर इसमें पाठ्य पुस्तक में केवल एक पाठ है, श्रद्धावान लभते ज्ञानम, इसका अभ्यास सहित आपने पढ़ना है। फिर है व्याकरण में आते हैं अव्यय पदानि। आप जानते हैं अव्यय पद किसे कहते हैं, वो तो उनमें से पुरा, कदा, श्वः, वृथा, ह्यः, धिक, शीघ्रम, मा, ये इनका अर्थ और इनका वाक्यों में कैसे प्रयोग करना है, ये सब आपने पढ़ना है। फिर है गणना, काउंटिंग भी आपने पढ़ना है एक से लेकर पचास तक, और इसके साथ साथ एक से लेकर चार तक जो संख्या है उसका तीनों लिंगों में, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में आपने अच्छे से पढ़ना है। फिर है उपपद विभक्ति, द्वितीय उपपद विभक्ति में उभयतः परितः और तृतीय उपपद विभक्ति में अलम और विना, इतने शब्द फिर आगे हैं रचनात्मक कार्य में चित्र वर्णन, जो सृष्टि व्याकरण पुस्तक है उसमें से जो चित्र आधारित प्रश्न होंगे उसमें से तीसरा और सातवां, जो पाठ का नाम होगा वाक्य प्रयोग। फिर है अपठित गद्यांश, जो उसमें पहला और तीसरा जो अपठित गद्यांश है, जो टेक्स्ट उसमें होगा व्याकरण पुस्तक में अपठित अवबोधनम हेडिंग, तो उसमें से तीसरा और पहला, और हिंदी वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद ट्रांसलेशन। फिर आगे बढ़ते हैं जुलाई मास, क्योंकि जून छुट्टियां हैं। जुलाई मास में पाठ्य पुस्तक से हैं डॉक्टर APJ Abdul Kalam और षड ऋतवः, ये दो पाठ अभ्यास सहित। फिर व्याकरण में जो शब्द रूप हैं आकारांत स्त्रीलिंग, जैसे यहाँ पर रमा है, और भी लता, गीता, सीता, ये जितने भी शब्द आकारांत होंगे उन सभी को आपने अच्छे से एक बार याद करना है, क्योंकि एक यदि आ, आपने याद कर लिया बाकी सेम उसी प्रकार चलते हैं। फिर सर्वनाम शब्द इदम, और वो भी नपुंसक लिंग में, और युष्मद शब्द रूप, ये दो। फिर धातु रूप लृट लकार, जो हमने पहले लट लकार वर्तमान काल में पढ़ा था, अब लृट भविष्यत काल में पठ, गम, लिख, अस, भू, पा, दृश, नम, घ्रा, स्था और क्री, इन धातुओं के धातु रूप आपने पढ़ने लृट लकार में। ये वैसे आपने छठी में भी पढ़ा होगा। और रचनात्मक कार्य संवाद आठ और नौ, चित्र वर्णन में भी वही है, आठ और नौ, ये सारा का सारा सृष्टि व्याकरण पुस्तक से ही है, और हिंदी वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद। और फिर अपठित गद्यांश चार और पाँच, पहले हमने पढ़ा था कुछ दो पढ़े थे, अब आगे भी और दो पढ़ रहे हैं। फिर अगस्त महीने में उसमें शारदा संस्कृतम जो पुस्तक है उसका छठा पाठ है दूरभाषेण वार्तालाप और व्याकरण संधि। आप जानते हैं संधि तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व सॉरी स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो उनमें केवल आप में स्वर संधि के भेद, दीर्घ, गुण, यन और वृद्धि, इन संधियों के उदाहरण और परिभाषा किसे कहते हैं, इसको अच्छे से पढ़ना है। और रचनात्मक कार्य में पत्र लेखन, वो भी अवकाश के लिए प्रधानाचार्य को एक पत्र लिखना है। और बाकी हिंदी वाक्यों का अनुवाद, और अंत में अपठित गद्यांश चार और पाँच जो यहाँ पर पहले भी दिया है, इसको दोबारा भी लिखा हुआ है, तो रिवीजन एक प्रकार का यहाँ पर रिवीजन कर लेना है। अब ये हो गया आपका पूरा का पूरा सिलेबस। अब प्रश्न पत्र प्रारूप, कितने मार्क्स का प्रश्न पत्र होता है तो देखते हैं। आपका जो प्रश्न पत्र है वो अस्सी मार्क्स का है, और अस्सी को भी चार भागों में बांटा। सबसे पहले अपठित अवबोधनम, जो अपठित गद्यांश हम सुन रहे थे तो वो दस मार्क्स का आएगा, उसमें से अलग अलग प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर है रचनात्मक कार्य में, जैसे चित्र वर्णन है, संवाद है, अनुवाद है, पत्र है, तो ये सारे के सारे रचनात्मक कार्य में आएँगे। फिर अनुप्रयुक्त व्याकरण, जो समय, संख्या, उपपद विभक्ति, अव्यय पद, ये जितने भी हैं ये सारा का सारा शब्द रूप, धातु रूप, ये अनुप्रयुक्त व्याकरण में आएँगे। और पठित अवबोधनम, पठित अवबोधनम माने जो आपने छः पाठ पढ़े हैं शारदा संस्कृतम से, उन छः पाठों में से अभ्यासों से तो तीस मार्क्स का प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। और देखिए यहाँ पर ये भी दिया हुआ है, पाठ्य पुस्तक से तीस मार्क्स का पूछा जाएगा। और शब्द रूप कितने मार्क्स के, तीन मार्क्स के, धातु रूप तीन, अव्यय पद चार अंकों के होंगे, गणना चार, संधि चार, उपपद विभक्ति भी चार मार्क्स का, पत्र पाँच का, चित्र वर्णन चार मार्क्स का, संवाद पाँच मार्क्स का, और संस्कृत अनुवाद चार और अपठित गद्यांश दस। तो ये पूरा मिलकर अस्सी मार्क्स का प्रश्न पत्र है। तो आप अभी से ही लग जाइए तैयारी करने, क्योंकि लास्ट में आकर कोई दिक्कत ना हो। तो यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें बच्चों। धन्यवाद।